नमस्कार, इस बजेट में आत्म निर्भर भारत और मेक इन इंडिया को लेकर जो निर्णे लिये गए हैं, वो हमारी इंडुस्ट्री और एकोनोमी दोनों के लिए काफी महत्वपूर है। मेक इन इंडिया अभ्यान आज 21 सदी के भारत की आवशक्ता भी हैं और ये हमें दुनिया में अपने सामर्थ दिखाने का भी आवसर देता है। अगर किसी देश से रो मट्रियल भार जाएं और वो उसी से बने मैनिफेक्चर गूर को इंपोर्ट करें, इस्थिती किसी भी देश के लिए गाटे का सौधा होगा। दूसरी तरफ भारत जैसा विशार देश सिर्फ एक बाजार बनकर रह जाए, तो भारत कभी भी न प्रगति कर पाएगा, न हमारी युवापीडी को आवसर दे पाएगा। यह वैस्विक महामारी के दौर में हम देख रहे हैं कि किस तरह विश्व में सप्लाई चेन तहस नहस हुई है। और इन दिनों तो हम विशेश तोर पर देख रहे हैं कि सप्लाई चेन के विशे ने कैसे पूरी दुनिया की एकोनोमी को भी हिला के रख दिया है। जैसे हम सारी नेगेटिव बातों को हमारे सामने देखते हैं तो जड़ा दूसरा पहलू देखें। इस के प्रकाश में भी हमें लगेगा कि इतने बड़े संकट जब सामने होते हैं कभी भी स्थितियां बदलती हैं तो मेक इन इंडिया के ज़रूरत पहले से ज़्यादा हो गई है। दूसरी तरब अगर हम देखें। क्या कोई पॉजिटिव बाते हैं जो हमें मेक इन इंडिया के लिए प्रेरित करती हैं। अवसर को हम ढूंड पाते हैं क्या। आप देखें जिस देश के पास इतनी बड़ी मात्रा में युवा पीड़ी हो नवजमान हो। जिस देश के लोगों की टैलेंट के विशह में दुनिया में कोई question mark न हो। आवश्यक्ता के अनुक्सकार, skilled manpower को develop करना। demographic dividend और दुनिया आज democratic values की तरफ बहुत आग्रव और आशाभरी लचर से देख रही है। यानि अपने आप में यह ऐसा संपूठ है। एक ऐसी चीजें हमारे पास हैं जिसको लेकर के हम एक बड़े सपने देख शकते हैं। उसके साथ साथ अथा प्राकुर्तिक संपदा के हम धनी हैं। हमें इसका भरपूर इस्तेमाल मेक इन इंडिया के लिए करना ही चाहिए। प्रेंट्स आज दुनिया भारत को मैनुफेक्टरिंग पावर हाउस के रुप में देख रही हैं। हमारा मैनुफेक्टरिंग सेक्टर हमारी जीडीपी का पंदरा परसंट है। लेकिन मेक इं इंडिया के सामने इंफिनिट पोसिबिल्टिस हैं। हमें भारत में एक रोबर्स मैनुफेक्टरिंग बेस बिल्ड करने के लिए पूरी ताकत से काम करना चाहिए। चाहे केंदर सरकार हो, राज्य सरकार हो, स्थानिय स्वराज के संस्ताओं के नियम हो, प्रावेट पार्टनर्सिप हो, कॉर्परेट हाउस हो, हम सब देश के लिए मिल करके कैसे काम करें। देश में आज जिसकी जरुरत है, जिसकी आवशक्ता बढ़ रही है, उसमें हमें मेक इन इंडिया को बढ़ावा देना है। अब दो चीजे हैं, एक, एक्सपोर्ट को धर्मेर करके सोचना, दूसरा, भारत की रिक्वार्मेंट को पूरा करने के लिए सोचना। चलिए मानिए जी हम दुनिया में कॉम्पूटिटिव नहीं बन पा रहे हैं। लेकिन भारत की आवशक्ताओं में हम वैसा क्वालिटी मट्रियल दें, ताकि भारत के लोगों को बहार देखना न पड़ें। यह तो हम करी सकते हैं। और इसलिए मैं चाहूंगा कि मेक इन इंडिया में हम दूसरी बात है। एक बार मैंने लाल के लिए से कहा था। जीरो डिफेक्ट, जीरो इफेक्ट। हमारा प्रोडक्ट रती भर भी डिफेक्ट वाला नहीं होना चाहिए। कॉम्पूटिटिव वर्ल में क्वालिटी मेटर करती हैं। और दूसरा, आज दुनिया एनवार्मेंट कॉंसियस हैं। तो जीरो इफेक्ट, एनवार्मेंट पे जीरो इफेक्ट। यह दो ऐसे मंत्र हैं जो हमें दुनिया में क्वालिटी के कारण और ग्लोबल बॉर्मिंग के सामने चुनोतियों को निपटने के रास्ते के कारण हमें स्विकार कर सकता है। उसी प्रकार से आज जिस प्रकार से टेक्टनोलोजी बडली है। जिस प्रकार से कॉम्मुनिकेशन वर्ल में जवर्दस रिवलूशन आया है। अब जैसे सेमी कंडुक्टर, अब सेमी कंडुक्टर के ख्षेत्र में, अब हमारे लिए आत्मन निर्भर बने बिना कोई चाराई ही नहीं है। मेक इन इंडिया के लिए मैं मानता हूँ एक नया ख्षेत्र नई संभावना ये लेकर के आया है। हमें ये दूर का देखना चाहिए, साथ-साथ हमारी जरूरत भी है, देश की सुरक्षा के लिहाद से सोचे, तो इस पर हमारा ध्यान होना और ज्यादा जरूरी है, हम देख रहे हैं कि कैसे EV, इलेक्टिक वेहिकल्स के चेत्र में लोगों का आकर्शन भी बन रहा है, एन्वा भी बढ़ रही है, क्या भारत उसमें इनोवेशन नहीं कर सकता, मेके निडिया मैनिफेक्चर नहीं कर सकता है, क्या भारत के मैनिफेक्चर इसमें अपना लीड रोल नहीं कर सकते हैं, मैं समझता हूं कि मेके निडिया की भावना के साथ हमें आगे बढ़ना चाहिए, एक क्वालिटी स्टील के लिए हम फिर से इंपोर्ट करें। अब ऐसी तो कैसी स्थिती हैं कि भी हम उस आयन और से उस टील को न बनाएं जो हमारे देश की ज़रुरत हैं। मैं समझता हूँ कि यह हमारा कर्तबी भी बनता है और मैं उद्योग जगत के लोगों से आगर करूँगा कि आईए यह कच्छा माल आयन और बाहर बेज बेज करके हम क्या देश को देंगे। साथियों भारतिय मैनिफेक्टरस को यह देखना चाहिए कि देश की निर्भरता बाहर पर कम से कम हो कम से कम हो इसलिए इस खेत्र में भी मेकिन इंडिया आज समय की माग है। एक और सेक्टर मेडिकल एक्विप्मेंट्स का है। बाहर बहुत सारे जरूरी मेडिकल हम उसके लिए जो आवश्यक एक्विप्मेंट्स होते हैं, बाहर से मंगवाते हैं, अब क्या हम मेडिकल एक्विप्मेंट्स नहीं बना सकते हैं? मैं नहीं मानता हूं को इतना कठीन काम है हमारे लोगों में उतना सामर्त है कर सकते हैं हम उस पर जोड़ दे सकते हैं क्या हमें ये समझना ही होगा कि कोई चीज मार्केट में उपलब्द होना मतलब हम संतुष्ण हो जाए लोगों के रिक्वार्मेंट पूरी हो रही है बाजार में चीजे मिल रही है लेकिन वह बाहर सी आई हुई चीजे और मेक इन इंडिया प्रोड़क्ट ये उपलब्द हो और जब वो देखें और उसका मन करना चाह है हमें यह लेना है यह स्थिती हमें पैदा करनी चाहिए जी और यह फर्क नजर आना चाहिए अब देखिया हमारी हां इतने त्योहार होते हैं होली है गणेशोत्सव है दिपावली है इतनी सारी चीजे इन त्योहारों में बहुत ही बड़े स्केल पर उसका एक मार्केट ह होता है और वो छोटे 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 लोगों की रोजी रोटी का अवसर देता है लेकिन आज वहां पर भी विदेशी चीजों ने अपनी जगा बना लिये हैं अब यह पहले सारी चीजे हमारे लोकल मैनुफेक्टर्स इस डिमांड को पूरा करते थे और बरत वोकल फोर लोकल, वोकल फोर लोकल के लिए बुलता रहता हूं तो मैं देख रहा हूं कि कुछ लोगों को लगता है कि दिवाली के दिये ये खरीदना मतलब वोकल फोर लोकल हो गया वह इसी बहुत सी चीजे हैं जी थोड़ा नजर करें मैंने छोटा सा विशे एक दिन अपने घर में सुबेशे शाम तक जिन चीजों का उपयोग करते हैं उसमें कितनी चीजे हैं जो आप भारत की उपयोग नहीं करते हैं और अनिवार ये रुप से विदेशी लेनी ही पड़ीगी उसको अलग कीजिए और फिर देखिए आपको भी चौक जाएंगे कि हम क्या कर रहे हैं और इसलिए मैं मैं जो मैनुफेक्टरर्स हैं उनको भी मैं ओन बॉर्ड लाना चाहता हूँ साथ यह कोहर विशा है भारत में बने प्रोड़क्स की ब्रैंडिंग का अब मैं तो देख रहा हूं हमारी कंपनिया अपने प्रोड़क्स की बहुत सारी एवर्टाइ क्या चाहता है आपका आपका तो माल भीकने वाला है और इस देश में आज भी देश के प्रती भावना रखने वाला एक बहुत बड़ा सम्हुदा है जो इस विशे में कॉंशेसली प्रायात न करता है लेका आप उसको एंकेस करने के लिए एक व्यापारी ग्राणदिती के आते तो सोचिए आप आपकी कंपनी जो प्रोड़क बनाती है उसको लेकर आप खुद भी गर्व कीजिए और लोगों को भी गर्व करने के प्रेरित कीजिए आपकी महनत निकम में नहीं है जी आपके पाद अच्छी चीजे हैं लेकिन हिम्मत के साथ आप आईए दोकों को बताईए कि हमारे देश हमारी मिट्टी की चीज है हमारे लोगों के पसियने की महक है उनको भावात मुकृप से जोड़िये अब मैं चाहता हूं इसके लिए कॉमन ब्रेंडिंग पर भी सोचा जा सकता है सरकार और प्राविट पार्टी मिलकर के हम एक अच्छी सी चीज ड बढ़ाना है और प्रोड़क्ट पॉट्फोलियो को डावेशिभाई करने के लिए अपग्रेडेशन पर भी जोड़ देना होगा अब जैसे आपको यह पता है कि साल 2023 को विश्वभर में इंटरनेशनल ये रॉप मिलेट्स के तौर पर मनाये जाएगा अब स्वाबाविक लोकों का आकरशन मिलेट्स की तरफ बढ़ने वाला है क्या भारत के मिलेट्स दुनिया के हर डाइनिंग टेबल पर कुछ न कुछ पहुंचे यह सपना हिंदुस्तानी का नहीं होना चाहिए हमारा छोटा किसान हमें कितना असिरवात देगा और उसके ल मुझे लगता है कि इसको हमने करना चाहिए आप जुरूर इसमें सफर हो सकते हैं दुनिया के बाजारों का स्टरी करके जादा से जाड़ा प्रोडक्शन और पैकेजिंग के लिए हमें अपनी मिलों को अभी से ही तैयार करना चाहिए माइनिंग, कोल, डिफेंस यह ऐसे से भावनाएं बनी हैं, क्या हम अभी से इन सेक्टर्स के द्वारा होने वाले एक्सपोर्ट के लिए कोई रणदीती बना सकते हैं, आपको ग्लोबल स्टांडर्स भी मैंटेन करने होगे, और ग्लोबली कॉम्पेट भी करना होगा, चाहिए इस बजेट में, क्रेडिट, फेस MS MS के लिए 6,000 करोड रुपिय का RMP प्रोग्रेम भी एनाउस किया है, बजेट में, लाज इंडिस्ट्री और MS MS के लिए, किसानों के लिए, नए रेल्वे रोजिस्टिक प्रोडक्स डेवलप करने पर भी ध्यान दिया गया है, पोस्टल और रेल्वे नेट्वर्क के इंट एक्टिविटी की दिक्कतों का समाधान होगा, हमें इस खेत्र में इनोवेटिव प्रोडक्स विक्सित करने हैं, और इसमें भी आपका सक्रिय युगदान आवश्यक है, रीजिनल मैनिफैक्टिरिंग एको सिस्टिम को प्रमोट करने के लिए, पी-एम डिवाइन स्किम ब कर सकते हैं, पेशल एकोनोमिक जोन एक्ट में रिफॉर्म से हमारे एक्सपोर्ट को काफी बुष्ट मेलेगा और मेक इन इंडिया के ताकत बढ़ेगी, एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए हम अपने वरतमान ऐसी जड़ की कारेपनारे में किस तरह के परिवर्तन कर सकते ह हैं, इस बारे में आपके सुझाव एहम होंगे. फ्रेंट, इंडिस्ट्री को साथ लेकर एक के बाद एक जो लगाता रिफांस हुए हैं, उसका प्रभाव भी दिखाई दे रहा है. उदान के तोर पर, लार्ज स्केल इलेक्टनिक मैनिफेक्टरिंग के लिए, पी एलाई क सेग्मेंट इवन तक, इस टारगेट सेग्मेंट में हम एक लाग करोड रुपे के प्रोडक्शन के भी को भी और जा चुके हैं, उसको पाकर चुके हैं, हमारी कई पी एलाई स्केम्स इस समाई, इंप्लिमेंटेशन के बहुत अहम चरण में हैं, आपके सुझाव, इंप् कारत की मैनुफेस्केरिंग जर्नी में, कंप्लाइंस बढ़न बहुत बड़े स्प्रीड ब्रेकर रहे हैं, पिछले साल ही हमने पत्चीस हजार से जादा कंप्लाइंसीज को खत्म किया है, लाइसंस के आटो रिन्यूवल की ववस्ता शुरू किया है, इसी तरह हम से लेकर नेशनल सिंगल विंडो सिस्टिम तक अब हर स्टेप पर आप हमारी डेवलोप्मेंट फ्रेंडली एप्रोच को मैसूस कर रहे हैं, फ्रेंड्स हमें आपका ज्यादा से ज्यादा कॉलोबरेशन चाहिए, इनोवेशन चाहिए, और रिसर्च बेज फिचरिस्टि उससे मेकिन इंडिया के मिशन को और ज्यादा मजबूती मिलेगी, मैं आप सब के सामने एक आगरे करूँगा, देखिए ये वेबिनार, एक लोग तंत्र का एक वो रूप है, जो शाहिद ही बहुत कम लोग, उसकी तरफ ध्यान लोगों का गया है, जन प्रतिनीती बजेट की चर्चा करें और बजेट को आगे बढ़ाएं, सरकारी बाबू और पॉलिटिकल लीडर्शिप बजेट के आधार पर कारिकम बनाएं, पहली बार मैं बजेट प्रस्तुत करने के बाद, एक एप्रिल के पहले जो दो महिने का समय मिल रहा है, बजेट के हर प्रावधान की चर्चा स्टेक होल्डर से कर रहा हूं, आप से मैं सुझाव ले रहा हूं, आपकी भागीदारी चाहता हूं, और मैं चाहता हूं कि इंप्लिमेंट करते समय, फुर्स्टों कॉमा इधर उधर हो जाता है, तो फाइले छे-छे मिने गुमती रहती है, मैं उस समय को बचाना चाहता हूं, आपको पता है कि आप उस छेतर में काम कर रहे हैं, आपको पता है कि बजेट है, उस बजेट की लाइट में ऐसा करेंगे तो इतना फाइदा होगा, ऐसा करेंगे तो इतना फाइदा होगा, ऐसा करेंगे, आप अच्छे अल्टरनेट प्रेक्टिल सुझाओ द जादा से जादा effective हो, ये लक्ष को लेकर हमारी गर चर्चा केंदित रही जी. चाहर की तरब से हम आपको घ्यान देने के लिए वेबिनार नहीं है. ये बेमिनार आप से सिखने के लिए है, आप से समझने के लिए है, और इसलिए सरकार की पूरी वबस्ता आपको सुनने के लिए बैटी हुई है, और उसी के आधार पर हम एक एप्रिल से हमारे बजेट को कैसे अच्छे तरीके से लागू करें, यह हमें सोच रहा है, मैं बीतर भीतर ऐसी सिद्र पैदा करूँगा, इस देश को फलानी चीज कभी भी इंपर्ट नहीं करनी पड़ेगी, मैं देश के सो आइटम इंपर्ट होती है, दो आइटम कम करने का काम मैं करूंगा, कोई कहेगा तीन आइटम पूरी तरह भारत की मेकरिन इंडिया वाली मैं कर दूंगा हमारा सपना होना चीजी है मैं किसान को जानता हूं जी उस किसान ने तही किया कि five-star hotel में जो सब्जी आती है मैंने तही किया जो सब्जी को five-star hotel को छोटा टमाटर छोटी है, छोटी प्याच चाहिए, छोटे कौन चाहिए, बोले मैं इसको बनाऊंगा लेकिन मेरे देश में और मैंने देखा वो पड़ा लिखा किसान नहीं ता, उसने महनत की, उसने लोगों की मदद ली और उसने वो चीज़ दी ते हिंदुस्तान के फा देश को भी फाइदा हुआ, क्या ये काम मेरे उद्द्योग जगत के लोग नहीं कर सकते हैं, क्या? मैं आपसे आगरह करूंगा ये, और इस देश का आप पर हक है, इस देश का आप पर हक है, और इसलिए मैं कहता हूँ कि भारत को मजबुद बनाने के लिए, आपका उद् कोड़क, दुनिया भर में इज्यत कमाई, ये हम चाहते हैं, और इसलिए हम मिल बैठ करके करें, मिल बैठ करके आगे बढ़े, इसलिए मैंने आपको निमंत्रित किया है, आपने समय दिया है, दिन भर ये समय ज्यादा फुरुफुल हो, यही मेरी अपेशा रहेगी, मेरा आपको बहुत बहुत शूप कामना है, बहुत बहुत धन्यवाद.